जय हिंद दोस्तों, आज के फ्रेश और दमदार वीडियो में देखेंगे Varanasi Kolkata Expressway के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। स्वागत है आपके अपने चैनल Awesome infra project में, मैं राकेश। चलिए वीडियो को अंत तक देखते हैं। भारतमाला परियोजना फेज दो के अंतर्गत बनाए जा रहे Varanasi Kolkata Expressway का टेंडरिंग का काम किया जा रहा है। वीडियो में आगे देखेंगे किस किस रूट का टेंडरिंग अभी प्रोसेस में है, लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं Varanasi Kolkata Expressway का एक संक्षिप्त परिचय। भारत सरकार के फ्लैगशिप स्कीम भारतमाला परियोजना के फेज दो के तहत बनाए जा रहे इस एक्सप्रेसवे का कुल लंबाई 610.417 किलोमीटर होगा। एनएचएआई द्वारा बनाए जा रहे Varanasi -Ranchi Kolkata Expressway का अधिकांश हिस्सा सिक्स लेन का होगा। Engineering procurement and construction EPC model पर बनाए जा रहे यह सुपर एक्सप्रेसवे एक ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट होगा। पूर्णतः एक्सेस कंट्रोल इस एक्सप्रेसवे को बनाने के लिए शुरुआती अनुमानित खर्च 28,500 करोड़ रुपया आंका गया है। चार राज्य उत्तर प्रदेश सबसे ज्यादा एक्सप्रेसवे निर्माण की वजह से एक्सप्रेसवे प्रदेश भी कहा जाता है। बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल के कुल 15 जिलों से गुजरेगा। इस एक्सप्रेसवे के बन जाने के बाद वाराणसी से कोलकाता का यात्रा का समय अभी के यात्रा के समय से आधा रह जाएगा। फिलहाल अनुमानित इस एक्सप्रेसवे को 2026 तक बनाने का लक्ष्य रखा गया है। Varanasi Kolkata Expressway का डीपीआर अलग अलग सेक्शनों में बनाया जा रहा है। अभी तक जीरो किलोमीटर से लेके 325 किलोमीटर तक इस एक्सप्रेसवे को कुल 11 पैकेजों में बांटा गया है। इन 11 पैकेजों में से 8 पैकेजेस पर टेंडरिंग का काम किया जा रहा है। तो देखते हैं हर एक पैकेज का रूट। पहला रूट है जीरो से 27 किलोमीटर तक N H fifty nine Varanasi ring road से नियर रिवासा गांव से लेकर खैती गांव तक। इस रूट के लिए बिडिंग का काम किया जा रहा है। दूसरा रूट है चैनपुर रोड नजदीक खैती गांव से लेकर भभुआ अधौरा रोड नजदीक पलका गांव तक। इस रूट की दूरी 27 किलोमीटर से लेकर चौवन किलोमीटर तक यानी कि 27 किलोमीटर की है। इस रूट के लिए भी बिडिंग अंडरवे है। तीसरा रूट है भभुआ अधौरा से भैरवपुर गांव से लेकर कोनकी गांव तक। यह दूरी चौवन किलोमीटर से लेकर 90 किलोमीटर तक है। इस पैकेज का कुल लंबाई 36 किलोमीटर है। नेक्स्ट पैकेज, पैकेज 4 और पैकेज 5, जिसका लंबाई 26 किलोमीटर है। यह दूरी 90 किलोमीटर से लेके 116 किलोमीटर तक होगा। इस हिस्से के लिए बिडिंग नोटिस पेंडिंग है, अर्थात इनका अभी टेंडरिंग का काम पेंडिंग है, अभी नहीं किया जा रहा है।
पैकेज सिक्स पचमोन गांव से लेकर अनार बसेलिया गांव तक 116 किलोमीटर से लेकर एक सौ इक्यावन किलोमीटर तक, यानी 35 किलोमीटर लंबा इस खंड के लिए भी बिडिंग अंडर प्रोसेस है। सातवां पैकेज जो एक सौ इक्यावन किलोमीटर से लेकर एक सौ चौरासी पॉइंट सात किलोमीटर तक का खंड होगा, अनार बसेलिया गांव से लेकर सगरमपुर गांव तक बनाया जाना है। इस भाग के लिए भी बिडिंग अंडर प्रोसेस है। इस भाग का कुल लंबाई 33.7 किलोमीटर है। आठवां पैकेज जिसका लंबाई एक सौ चौरासी पॉइंट सेवन किलोमीटर से लेकर 222 किलोमीटर तक का है, नोटिस पेंडिंग है। इस रूट का लंबाई 37.3 किलोमीटर है। पैकेज 9 जो 222 किलोमीटर से लेकर दो सौ तिरपन किलोमीटर तक बनाया जाएगा, यह रूट चतरा जंक्शन एन एच हंड्रेड से जो देवरिया गांव में है से होकर दो सौ तिरपन किलोमीटर तक का कुल लंबाई 31 किलोमीटर है। इसका भी बिडिंग अंडर प्रोसेस है। पैकेज 10 दो सौ बावन किलोमीटर से लेके दो सौ अट्ठासी पॉइंट सिक्स किलोमीटर तक यानी 33.7 किलोमीटर का भाग होगा। इस खंड के लिए भी बिडिंग अंडर प्रोसेस है। पैकेज 11 दो सौ अट्ठासी पॉइंट सिक्स किलोमीटर से लेके 325 किलोमीटर तक का हिस्सा होगा, जिसका कुल लंबाई 25.4 किलोमीटर होगा, का भी बिड्स अंडर प्रोसेस है। Varanasi Kolkata Expressway का लगभग आधा भाग का टेंडरिंग का प्रक्रिया चल रही है। आपको जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड होगा फिर से वीडियो बनाकर अपडेट कर दूंगा। इन सारे रूट्स में मैंने जिला का नाम नहीं बताया हूं, लेकिन आप नक्शा में एक एक जिला को खुद ही देख सकते हैं, जैसे कि मैंने चिन्हित किया है। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।